Hello everyone, मैं हूँ प्रतियुशा और NSN के YouTube चानल पर आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है तो हर अपते की तरह इस अपते भी हम स्केल लब-लब में और वोकेशनल एजुकेशन से रिलेटर कुछ interesting highlights को लेकर फिर से एक बार आपके पास हाजिर है तो इस अपते की वीडियो की सुरवात हम कुछ apprenticeship updates के साथ करते हुए चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं पर उससे पहले हम आपको याद दिला दे कि अगर अभी तक आपने हमारी YouTube चानल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करना मत भूलेगा और पास में जो bell icon है उसे भी दबा दीजियेगा तक कि future में आप इसे interesting updates मिस्ट ना करें सरकारी कौसल पिकास परियोजनाए apprenticeships और समाचार 14 February 2023 तो चलिए सुरवात करते हैं कुछ apprenticeship updates के साथ तो इस हबते हमारे पास तीन apprenticeship updates है Punjab State Park Corporation Limited apprenticeship positions के लिए applications invite कर रहा है इसमें आप 28 March 2023 से पहले applications submit कर सकते हैं Dindal Port Authority भी eligible candidates से apprenticeship positions के लिए applications invite कर रहा है इसमें आप 28 February 2023 से पहले application submit कर सकते हैं विलाई स्टील प्लांट भी eligible candidates, apprenticeship positions के लिए applications invite कर रहा है, इसमें last date है 19th February 2023, तो इन में से ये थे इस हपते के कुछ apprenticeship updates, अगर इन में से किसी भी apprenticeship update के बारे मैं आपको ज्यादा जानकारी चाहिए, आप हमारे website www.nationalskillsnetwork.in पर विजित करना मत भूलेगा, वहाँ पर हमारा एक apprenticeship से related dedicated page है, जिसका link हम आपको description box में provide कर देंगे, तो apprenticeship से related dedicated page के साथ साथ हमारे website पर job and project से related dedicated pages भी हैं, जापर कि हम इन सब के बारे में regular updates provide करते रहते हैं, तो आप इन सब pages को regularly चिक करना मत भूलेगा, तो चले आगे बढ़ते हैं और जानते हैं सरकार उद्योगरे काइडेमी से related कुछ causal विकार समाचार के बारे में, सुरवात करते हैं construction, construction skill development council के news से, तो construction skill development council जो की CSBCI के नाम से जाना जाता है, वो February के अंतिम सप्ताह से लेकर, अप्रिल के दूसरे सप्ताह तक भारत भर में छे वोक्षोप आयोजित करने जा रहा हैं, तो ये छे वोक्षोप गुहार्ती, हाइद्रवाद, मुंबाई, चन्नाई, बैंगलूरू, एंडली में आयोजित किये जाएंगे, और ये वोक्षोप का मुख्योधे से अप्रेंटिसिप और स्कीलिंग के बारे में अवेर्नेस क्रियेट करना है, अगर इस वोक्षोप के बारे में आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए, हमने इसका एक वेब वर्सन हमारे वेबसाइट पर पब्लिस किया है, उसका भी लि सी भागों में युबाओं की रोजगार क्षमता बढ़ाने के लिए वोक इंटिग्रेटर लर्निंग स्किल प्रोग्राम प्रदान करने के लिए एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किया है, मारोते सुजो की इंडिया लिमिटेर ने युबाओं को ओटो मोबाइल रीटे की रीट के रूप में जाना जाता है, उसकी विश्वसनियता और मान्यता को बढ़ावा देने के लिए निति आयोब ने वेवसाइक सिख्या के लिए एक अलग केंद्रिय बोर्ड का सुझाब दिया है, छात्रों के बीच हाई-टेक संस्कृती को बढ़ावा देने के लिए AICTE ने Intellectual Property Rights और Remote Sensing पर स्वयम ओनलाइन क्रेडिट पाथ्यक्रम सुरू किया है, SSI NASCOM ने NSQF से जुड़े छे प्रशिक्षन कार्यक्रमों के पहले स्ट की पेसकर करने के लिए Red Hat के साथ सयोग की गोसना की है, NCVET द्वारा स्विकृत ये पाथ्यक्रम SSI NASCOM के प्लाटफॉ Community Enabler ने घोसना की है कि उसने ड्रोन तक्नीक पर केंद्रिब्ध Drone Tech Accelerator Program के लिए AWS Intel Innovation Board के लिए 10 Startup का चैन किया है, Sky Air ने भारत में Drone Traffic Management System लांग किया, Software Drone Operators को ये सिस्टम योजना बनाने, उरान योजना बिकसित करने और जोखिमों का मुल्यांकन करने में मददगार साबित होगी. तो ये थे इस अपते के Skill Development, Vocational Education और Drone Industry से Related कुछ Highlights, अगर इनमें से किसी भी Update के बारे में आपको ज़्यादा जानकरी चाहिए, तो इसका Web Version, इस अपते के News Bites का जो Web Version हमारे Website पर एवेलेबल है, उसे चेक करना मत भूलेगा, उसका लिंक हम आपको Description Box में Provide कर देंगे. Thank you so much for watching our video, अगर ये वीडियो आपको helpful लगा तो इसे अपने friends and family के साथ share करना मत भूलेगा, तो चले हम आपसे मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रिखेगा और अपने Skill Development पर ध्यान देते रहिएगा.